सुरज एक आम लड़का था, जो एक छोटे से गाव में रहता था. उसका सपना था कि वह एक दिन बड़ा आदमी बनेगा और अपने परिवार का नाम रोशन करेगा. लेकिन उसे पता था कि सपने हकीकत में बदलने के लिए महंत करनी होगी. सुरज का पहला कदम शिक्षा की ओर बढ़ने का था. उसने समझदारी से अपनी पढ़ाई पूरी की और एक अच्छे कॉलेज में प्रवेश पाया. वहां उसने नई दोस्त बनाए और अपने लक्षों की ओर बढ़ते हुए महंत करना शुरू किया. लेकिन कहते हैं, जीवन का सफर कभी भी सीधा नहीं होता. सुरज को भी अपने महनती पत में कई चुनोतियों का सामना करना पड़ा. लोग उसे नकारात्मक्ता दिखा रहे थे, कुछ दोस्त उसके सपनों को मायूस करने की कोशिश कर रहे थे. इस बीच, सुरज ने एक नई गुरू मिला, जो उसे संघर्षों का सामना करने के लिए फ्रेरित करता रहा. उसने सुरज को यह सिखाया कि जीवन में चुनोतियां आती रहती हैं, लेकिन वे आपको मजबूत बनाने का एक अफसर होती है. सुरज ने नहीं हारा, बल्कि उसने अपनी महंत और संघर्ष को और बढ़ाया. उसने अपनी पढ़ाई पूरी की और एक बड़ी कमपनी में नौकरी प्राप्त की. वहां भी उसने कई मुश्किलों का सामना किया, लेकिन उसने कभी अपने लक्षों से हाथ मिलाया नहीं. समय के साथ, सुरज की महंत और संघर्षों ने उसे कमपनी में एक महत्वपून स्थान दिलाया. उसने अपने सपनों को पूरा करने में सफलता प्राप्त की और अपने परिवार का नाम रोशन किया लोग जिस तरह से सुरज के साथ बदल गए वह इसे सीधा बताते हैं लोग तो पीछे तब आते हैं जब आप काम्याब होने लगते हैं सुरज ने नहीं सिर्फ अपने सपनों को पूरा किया बलकि उसने एक सकारात्मक बदलाव को भी अपने चारों और लाया